nios के दसवीं क्लास और बारहवीं क्लास के स्टूडेंट्स हैं, जो अपने नेम में करेक्शन करवाना चाहते हैं या फिर अपने फादर नेम में करेक्शन करवाना चाहते हैं या फिर वो अपने मदर नेम में करेक्शन करवाना चाहते हैं तो इस वीडियो में आप लोग जान लो कि ये आप कैसे कर सकते हो। डॉक्यूमेंट आपको क्या लगेगा, क्या डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना होगा, फ़ीस कितना लगेगा, ऑनलाइन आप लोग कैसे अप्लाई कर सकते हो, और अगर आपका ऑनलाइन अप्लाई नहीं हो रहा है आपके डैशबोर्ड से तो उस केस में आपको क्या करना है और कितने दिनों में ये अप्रूवल आपको मिल जाएगा। यानी कि आप अगर करेक्शन के लिए अप्लाई करोगे, जैसे कि अगर आप फादर नेम के करेक्शन के लिए अप्लाई करते हो या मदर name correction के लिए अप्लाई करते हो या अपने खुद के नाम के करेक्शन के लिए अप्लाई करते हो, तो nios कितने दिनों में ये आप लोग को अप्रूवल दे देगा और आपका जो करेक्शन है वो कंप्लीट कर देगा। तो इस वीडियो में पूरा देखेंगे, डिटेल में समझेंगे कि आप लोग करेक्शन के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो, डॉक्यूमेंट क्या लगेगा, फ़ीस क्या लगेगा और कितने दिनों में अप्रूवल मिलेगा, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो एक स्टूडेंट्स के थ्रू यहाँ पर हम सारी चीज़ें समझेंगे। तो यहाँ पर आपको अपना name correction के लिए, फादर name correction के लिए, मदर name correction के लिए आपको सबसे पहले अपने डैशबोर्ड में लॉगिन करना होगा। और लॉगिन करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये वेबसाइट का लिंक आपको दे रखा है। तो सिंपली आपको लॉगिन करना है पहले, ठीक है, रोल नंबर डाल के या फिर आप रेफरेंस नंबर डाल के अपना जो डेट ऑफ बर्थ है वो डालोगे और उसके बाद अपने डैशबोर्ड में लॉगिन करके आओगे। लॉगिन करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको ई सर्विस वाला बॉक्स को सर्च करना है। ये देखोगे तो ई सर्विस का आपको बॉक्स मिलेगा। इसमें आपको एक लिंक मिलेगा अप्लाई का, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। अप्लाई पर क्लिक करने के बाद देखोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको जो आप देखोगे, यहाँ पर आपको बेसिक डिटेल्स करेक्शन का एक बॉक्स मिलेगा और इसी में आपको जो मैंने स्टार्टिंग में बोला है कि आप name correction के लिए अप्लाई करना चाहो तो उसका लिंक आपको मिलेगा। फादर name correction करवाना है तो उसका लिंक मिलेगा, मदर name correction करवाना है तो उसका लिंक मिलेगा और डीओबी और गार्जियन नेम का भी यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप समझ लो कि आपको कैसे करेक्शन के लिए अप्लाई करना है। जैसे कि सपोज करो कि यहाँ पर हमें अपने खुद के नेम में करेक्शन करवाना है तो पहले नंबर के लिंक पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे, ठीक है। और इससे पहले हमें ओटीपी जनरेट करना होगा। जैसी आपकी नीड है उसके अकॉर्डिंग यहाँ से लिंक चूज़ करोगे। जैसे कि खुद का name correction के लिए अप्लाई करना है तो खुद के लिंक वाले पे क्लिक करोगे, या फिर फादर नेम और मदर नेम का भी यहाँ पे लिंक दिया गया है तो आप उसका यूज कर सकते हो। प्रोसेस बिल्कुल सेम है, ठीक है, प्रोसेस बिल्कुल सेम है। जैसे कि हम यहाँ पे मान लेते हैं कि आपको फादर name correction करवाना है, जो कि मोस्टली अभी बच्चे गलती कर रहे हैं admission के टाइम कि अपने फादर नेम में सर नेम वगैरह नहीं लगा रहे, ठीक है। तो अगर आपको फादर नेम में करेक्शन करवाना है तो सेकंड लिंक पर क्लिक करोगे, फादर name correction.
इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको ओटीपी जनरेट करना होगा। तो ओटीपी जनरेट करने के लिए ना यहाँ पर आपको क्या करना है, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। और आपके मोबाइल नंबर पर अभी एक ओटीपी आएगा जिससे आपको यहाँ पे सबमिट करना है ताकि आगे का जो फॉर्म है ना वो खुल सके। और एक चीज़ आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि जो फॉर्म है ना बिल्कुल सेम होता है, जैसे कि खुद का name correction के लिए अप्लाई करो या मदर name correction के लिए अप्लाई करो या फादर name correction के लिए अप्लाई करो, यहाँ पर आप लोग का जो फॉर्म होता है ना बिल्कुल सेम होता है, ज़्यादा कुछ भरना नहीं होता है, बिल्कुल सेम इंटरफेस आएगा तीनों में और आप लोग कर पाओगे। तो यहाँ पर हम ओटीपी का वेट कर रहे हैं और हो सकता है कि ओटीपी आप लोग का थोड़ा सा डिले आए क्योंकि आपके लोकेशन के ऊपर डिपेंड करता है, नेटवर्क के ऊपर डिपेंड करता है कि उस एरिया में आपका नेटवर्क कैसा चल रहा है, कौन सा सिम है। तो थोड़ा सा हम वेट करेंगे। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब देखो यहाँ पर जो आपको नोट दिया गया है ना, इसको आपको समझना है। पहले क्या होता था ना कि आप लोग जब name correction के लिए अप्लाई करते थे, खुद के name correction के लिए या फादर name correction के लिए या मदर name correction के लिए, तो ईजिली आप लोग का यहाँ पे वो हो जाता था। लेकिन अब जो है nios स्ट्रिक्ट हो गई है और डॉक्यूमेंट जो है आप लोग से ये काफ़ी ज़्यादा हद तक जो है टाइट डॉक्यूमेंट आपसे मांगती है। तो यही चीज़ आपको समझना है। अब मैं इसको थोड़ा सा अनब्लर कर देता हूँ। देखो यहाँ पर जो चीज़ें दी गई है ना वो आपको समझना है, ठीक है। यहाँ पर चीज़ें जो दी गई है आपको समझना है। जैसे कि हम फादर name correction के लिए अप्लाई करने वाले हैं और डॉक्यूमेंट के लिए यहाँ पर नोट दिया गया है, डॉक्यूमेंट के लिए यहाँ पर नोट दिया गया है। नोट में आपको रीड करके बताऊँगा। Learner must ensure that correct father name as per document is recorded while while taking admission given below two supporting document are mandatory to upload. यानी कि हमें फादर name correction के लिए nios ने दो डॉक्यूमेंट यहाँ पे मैंडेटरी कर दिया है कि दो डॉक्यूमेंट हमें देना ही है। कौन कौन सा? तो पहला डॉक्यूमेंट ये मांग रहे हैं birth certificate from concern municipal corporation, local self government, office of the circle officer, block development officer, sub divisional magistrate, district magistrate और register of birth and death, ठीक है। यहाँ पर बर्थ सर्टिफिकेट यहाँ पे इन्होंने मांगा है, बर्थ सर्टिफिकेट ये मांग रहे और जो कि आपके जैसे कि ब्लॉक से बना होना चाहिए, अगर आप गांव से हो तो ब्लॉक से बना होना चाहिए। यानी कि कहने का मतलब ये है कि आपको बर्थ सर्टिफिकेट यहाँ पे देना होगा, ठीक है। पहले क्या होता था ना, पहले बहुत ईजिली आप लोग का name correction हो जाता था, लेकिन अब यहाँ पे हार्ड कर दिया है, ठीक है। बर्थ सर्टिफिकेट आपको देना होगा, ऐसा इन्होंने बोल रखा है। लेकिन एक चीज़ आपको यहाँ पे और बता दूँ कि आप लोग का जो दसवीं क्लास का marksheet होता है ठीक है, जैसे कि दसवीं क्लास का आपका जो marksheet होता है, अगर आप बारहवीं क्लास में admission ले रखे हो और फादर name correction के लिए अप्लाई कर रहे हो तो दसवीं क्लास का marksheet भी यहाँ पर आप यूज कर सकते हो। हालांकि नोट में यही बोला गया है कि आपको बर्थ सर्टिफिकेट ही देना है, ठीक है, बर्थ सर्टिफिकेट ही देना है, चाहे वो अगर आपका डेथ सर्टिफिकेट है आपके पापा का, ठीक है, तो दे सकते हो। तो कहने का मतलब यह है कि आपको कोई ऐसा डॉक्यूमेंट देना है जिस पर आपका नाम हो और आपके पापा का नाम हो, ठीक है। पहले नंबर पे ये बोला गया है, जैसे कि आप लोग को मैंने बता दिया बर्थ सर्टिफिकेट और दसवीं क्लास का जो marksheet होता है वो वैलिड होता है। आठवीं सातवीं का marksheet मत डालना क्योंकि वो रिकॉर्डेड नहीं होता है। दसवीं क्लास का जो marksheet होता है ना, वो आप लोग का स्टेट लेवल पे रिकॉर्ड होता है उसका हायर अथॉरिटी के पास, तो उससे वो मैच कर जाता है। और दूसरा डॉक्यूमेंट जो यहाँ पे मांगा है ना, जो कि पहले मांगते ही नहीं थे ये, दूसरा डॉक्यूमेंट इन्होंने बोला है कि दस रुपये के स्टैम्प पेपर पे आपको नोटरी करवाना है। दस रुपये के स्टैम्प पेपर पे आपको नोटरी करवाना होगा। ये दोनों डॉक्यूमेंट जो है ना आप लोग को यहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है। दोनों डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। तो नोटरी के लिए तो आप लोग अपने नियर बाई कोर्ट चल जाना, जो भी कोर्ट आपका लगता है, और वहाँ पर नोटरी करने वाले बैठे होते हैं। दस रुपये के स्टैम्प पेपर पे उनसे नोटरी करवा लेना, उनसे बोलना कि फादर name correction करवाना है एन में, बाकी वो खुश कर देंगे आप लोग का। और दस रुपये के स्टैम्प पेपर पे नोटरी करवा दोगे ना, तो उसके बाद वो डॉक्यूमेंट लेके आना। और पहला डॉक्यूमेंट आपको बोला है कि आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए, या पापा का डेथ हो गया तो डेथ सर्टिफिकेट, ठीक है, या फिर दसवीं क्लास का marksheet. ये दो डॉक्यूमेंट मुझे लगता है कि आप लोग के लिए सूटेबल बैठेगा। यहाँ पर डॉक्यूमेंट आप देख लेना, डॉक्यूमेंट आपको तैयार करवाना होगा, उसके बाद ही आप लोग अप्लाई करना, अदरवाइज़ कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि हो सकता है कि आपका ये रिजेक्ट कर दे, ठीक है, और रिजेक्ट करने के बाद कोई रिफ़ंड वगैरह मिलता नहीं है, तो ये भी चीज़ आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको देखोगे तो name correction में आपको यहाँ पर मिलेगा प्रीवियस नेम में आपका फादर का नेम मिलेगा जो आपने पहले डाल रखा है। न्यू नेम क्या रखने वाले हो, ठीक है, जो कि डॉक्यूमेंट के आधार पर ही होना चाहिए। जैसे कि हमारे पापा के नाम में सरनेम नहीं है, तो उस केस में हम सिर्फ यही लिखने वाले हैं और इसका हम डॉक्यूमेंट भी देंगे। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आपको क्या करना होगा, तो एक एम बी साइज रखनी है पीडीएफ की, पीडीएफ बना लेना। कैसे बनाओगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, ऐप का एक यूज करोगे और इसका पीडीएफ बना लोगे, ठीक है, फ़ोटो खींचोगे और इसका पीडीएफ बना लोगे, और दोनों डॉक्यूमेंट को यहाँ पे एज वेल एज आपको अपलोड कर देना है, ठीक है। एक एक एम बी मैक्सिमम लिमिट दी गई है, ठीक है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने वाले करने के बाद आपको पे नाउ पर क्लिक करना है। यहाँ पर मैंने आपको पीडीएफ गलत बोल दिया है, पीडीएफ में नहीं लेगा ये, सिर्फ आपको फ़ोटो खींच के ही अपलोड करना होगा। जो सपोर्टिंग यहाँ पे फॉर्मेट दिया गया है पीएनजी, जेपीजी, जेपीईजी और जीआईएफ, यानी कि फ़ोटो ही खींच के आपको डालना होगा, पीडीएफ में नहीं लेगा। तो डॉक्यूमेंट को आप अपलोड करके पेमेंट पे नाउ पर क्लिक करोगे।
ये पेज रीडायरेक्ट रीडायरेक्ट होगा और यहाँ पर जो फ़ीस है ना वो बताने के लिए यहाँ पर आया हूँ मैं। देखो फादर name correction के लिए जो है ना साढ़े चार सौ रुपये ये मांग रहे हैं हमसे, यानी कि साढ़े चार सौ रुपये हमें पे करना होगा। और आपको मैं यहाँ पे बता दूँ कि हमें फादर name correction के लिए अप्लाई नहीं करना है, लेकिन आप लोग के लिए वीडियो बनाया है तो पेमेंट करने के लिए आपको कोई भी यहाँ पे एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। कार्ड है तो कार्ड का यूज़ करना है, यूपीआई में सारे आ जाएंगे, गूगल पे, भीम पे। क्यूआर कोड स्कैन करके करना चाहते हो तो कर सकते हो, नेट बैंकिंग से कर सकते हो, वॉलेट से कर सकते हो, कैश एंड अदर ऑप्शन भी है, ठीक है। तो पेमेंट आप लोग करो और आपको देखो डॉक्यूमेंट बता दिए कितने दिनों में मिलेगा अप्रूवल। तो देखो डॉक्यूमेंट अगर आपका सारा सही हुआ तो उस केस में दो हफ्ता लगेगा, दो हफ्ता से ज़्यादा नहीं लगेगा। दो हफ्ते के अंदर अंदर आप लोग का अप्रूवल मिल जाएगा और आपका फादर नेम या जो भी नेम के करेक्शन के लिए आप अप्लाई कर रहे हो आपका अप्लाई हो जाएगा और आप लोग जो भी आपका करेक्ट होना है वो यहाँ पर आप लोग का हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अपने name correction के लिए अप्लाई कर सकते हो और डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पर सेम ही मांगते हैं हर किसी में, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। बाकी मिलेंगे अगले वीडियो में।